गुदरत का भी कहर है और भयानक मनजर है जी हाँ ये है सियाचिन हिमाले के कारा कुरम के पहाडों में मौझूद है दुनिया की सबसे उची रन भूमी यहाँ पर परिस्थिती इतनी कटिन है कि तापमान हमेशा माइनस में रहता है ने जुन की गर्मियों में भी यहाँ पारा माइनस पांच से माइनस दस तक रहता है और सरदियों में पारा माइनस पचास डिगरी तक चला जाता है यहाँ पर हवा बहुत पटली है और परियाप्त ऑक्सिजन भी नहीं है युद्ध का खत्रा 24 गंटे मंडराया रहता है और सामना सिर्फ दुस्मन से नहीं बलकि कुद्रत से भी करना होता है और ऐसे बेहत मुश्किल हालात में भारतिये जवान 24 गंटे एक ग्लेसियर की और अपने देश की रखवाली करते है इस जगह पे ना पेड़ पोते हैं ना जानवर है और ना ही कोई पक्सी यहाँ पे चारों और सिर्फ बर्फ ही बर्फ है इतनी बर्फ के जरासी भी लापरवाही हाईपो धर्मिया को नौबत दे सकती है सियाज इंग्लेसियर समुन्दर तर से लगबग 20,000 फीट की उचाई पर है और इस कठीन परिस्तिती में हमारे सैनिकों को एक के बाद एक टुकडियों में बाट कर चार-चार महिनों तक बेजा जाता है लेकिन यकीन मानिये वहाँ पर चार महिने तो क्या चार दीन भी काटना हम आम इंसानों के लिए मौत को दावत देना है इतनी उचाई पर जहां हमारे सैनिक देश की हिफाज़त करते है वहाँ तक उनको हत्यार, खाना, उनकी जीवन की जरूरी चीज़े और सारा का सारा सामान नीचे के बेस कैम से हेलिकॉप्टरों में पहुचाया जाता है हर सुबा आठ बज़े से ग्यारा बज़े के बीच एक के बाद एक हेलिकॉप्टरों की परेड लगती है जिसमें गलेसियर की उचाई पे मौजुद सैनिकों को सामान पहुचाने की कारिवाही हर दिन की जाती है आपको अगर मालूम ना हो तो बता दे के वो फ्रेंच तकनिक के हेलिकॉप्टर सिर्फ 16,000 फिट तक की उचाई पर ही उड़ सकते है लेकिन हमारे जाबाज पाइलेट कम सिपाही उन हेलिकॉप्टर को 19 से 20,000 फिट की उचाई पर बेहत पतली हवा होने के पावजुद भी उड़ाते है और जरूरी सामन उन हेलिकॉप्टरों से थ्रो किया जाता है क्योंकि वहाँ पर लेंड करने की कोई जगा ही नहीं है यहां तक आप अगर चौके नहीं है तो आगे सुनिए जब इन हेलिकॉप्टरों से सामन फैका जाता है तो इन में खाने की चीजे भी होती है जिसमें जो आलू होते है वो हेलिकॉप्टरों से फैकने के बाद नीचे गिरते वक्त एक सबजी के रूप में से एक पथर या स्टौन के रूप में परिवर्टित हो जाते है उसे अगर आप हाथ में पकड़ोगे तो लगेगा के आलू जैसा एक आरस का टुकड़ा पकड़ा है ग्लेसेर के उपर बसे हमारे जवान कहते है के इस आलू को पका कर खाने लायक बनाने में कूकर में कम से कम 19 से 20 सीटिया बजानी पड़ती है तब जाके वो आलू खाने लायक बनता है आप इस बात से ही वहाँ की परिस्तिती का अंदाजा लगा सकते है हमारे जवानों को वहाँ पर सबसे बड़ा खत्रा हीम्स खलनका भी रहता है और आज तक उसमें सैकडो जवानों की जान भी गई है लेकिन कुछ जवान ऐसे भी है जो वहाँ के खत्रों का सामना करके भी जिन्दगी से लड़ रहे है एक 24 साल की उमर के मेजर जब इस ग्लेसियर पे अपने ड्यूटी बजा रहे थे तब वहाँ पर बर्थ का भयंकर तुफान आया था और अनफॉचुनेटली उन मेजर की उंगलिया सुन्न होने लगी उनके खबर तुरंट नीचे बेसकें तक पहुचाई गई लेकिन भयंकर तुफान के कारण हेलिकॉप्टर नहीं उड़ पाए तुफान पूरे छे दिन तक चला और तुफान के थोड़े ही कम होते ही सबसे पहले हेलिकॉप्टर उस जवान को लेने के लिए रवाना हुआ उनको तुरंट नीचे लाया गया और दिल्ली के हॉस्पिटल में दाखिल किया गया लेकिन देर इतनी हो गई थी के उनका एक हाथ और एक पाव काटना पड़ा लेकिन बिल्को हिला देने वाली बात समझे दोस्तों जब वो स्वस्थ हुए तो उनके ज़स्बे में एक परसन की भी कमी नहीं आई और ना ही उन्होंने फौज को छोड़ा और ना ही हमारी फौज ने उन्हें छोड़ा आज वो मेजर पूने के आर्मी कैम्प में नए फौजियों को ट्रैनिंग दे रहे है दोस्तों ये होती है देशबक्ती और देश की सेवा हम यहाँ आराम से अपना जीवन जीते है लेकिन आज हम सबकी सांसे उनके कारण चलती है वो चाहें सियाचिन में हो, राजस्तान के रन में हो या सुंदरवन के जंगलों में हो या देश के कोई और अंधरुनी हिस्से में हो लेकिन आज उन्ही के साहस के कारण हम सिंदा है उन देश के वीरों को हमारा सत्सत प्रणाम अगर आप लोगों को भी कभी समय मिले तो किसी दिन या किसी त्योहार पर हमारे आर्मी ओफिसर्स को मिलने जरूर जाए आज के लिए इतना ही और अगर आप दनॉलेज पे नए है तो हमें सब्सक्राइब जरूर करें आपकी और जवानों की शुब कामनाओं के साथ फीर मुलाकात होगी वंदे मातरम जय हिंद